अपनी सुंदरता को और निखारने के लिए आज ही हमारा चैनल ब्यूटी एक्सपर्ट सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।
प्याज के छिलके फेंक देते हैं तो कभी मत फेंकिए। आज मैं आपको बताऊँगी प्याज के छिलकों के बारे में। प्याज का यूज़ करने के बाद अक्सर हम उनके छिलकों को फेंक देते हैं। प्याज के छिलके का यूज़ काफ़ी तरीके से किया जा सकता है, जो आप लोगों को शायद मालूम ना हो। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि उन प्याज के छिलकों को कैसे यूज़ करना है। कई फलों और सब्जियों के छिलके जिनमें पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं, उनको कभी भी नहीं फेंकना चाहिए। प्याज के छिलके को आप डायरेक्ट यूज़ नहीं कर सकते और ना ही आप छिलकों को सीधे तरीके से खा सकते हैं। इसका यूज़ करने का भी मेथड है, तो आज जानते हैं इस वीडियो में। कीड़े मकोड़ों और मच्छरों से राहत। अगर आपके घर में भी मच्छर और कीट पतंग हैं तो उनसे छुटकारा पाने के लिए आप प्याज के छिलकों का यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको जहां पर भी कीड़े निकलते हैं वहां पर प्याज के छिलके रख देने हैं। प्याज की स्मेल से वहां पर कीड़े नहीं आएंगे। इससे आप कीड़ों और मच्छरों से राहत पा सकते हैं। एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण। अगर आपकी स्किन पर भी रैशेज हो गए हैं या किसी तरह से आपकी स्किन पर एलर्जी हो गई है तो आप प्याज के छिलकों का पानी लगाकर उसे ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आपको प्याज के छिलकों को रात भर के लिए एक कटोरी में पानी डालकर उसके अंदर भिगो देना है और सुबह उस पानी को अपनी स्किन पर लगाना है। उस पानी से अपनी स्किन को अच्छे से साफ करना है। ऐसा करने से आपकी स्किन पर जो एलर्जी है, रैशेज है, वो दूर हो जाएंगे। हेयर कंडीशनर की तरह इस्तेमाल। इसे आप बालों पर भी यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको छिलकों को पानी के अंदर रात भर के लिए भिगो देना है और सुबह उठकर आपको शैम्पू करने के बाद इस पानी से अपने बालों को धोना है। ये पानी कंडीशनर का काम करेगा। इसके साथ आपके बाल एकदम मुलायम और चमकदार हो जाएंगे। कोलेस्ट्रॉल कम करने में मददगार। प्याज के छिलके बॉडी के कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कम करते हैं। इसके लिए भी रात भर छिलकों को पानी में भिगोए रखें और फिर रोजाना उस पानी को पिएं। अगर आपको प्याज वाले पानी का स्वाद एकदम अच्छा नहीं लग रहा है तो उसके अंदर आप शहद या चीनी मिलाकर भी उसे पी सकते हैं। इसके कारण आपका कोलेस्ट्रॉल कम होगा। पेट की इन्फेक्शन से बचाव। प्याज के छिलके पेट की इन्फेक्शन को सही करते हैं। इसके लिए भी प्याज के छिलके को पानी में भिगोएं और रोजाना उस पानी का सेवन करें। इससे आपके पेट की इन्फेक्शन खत्म हो जाएगी। कैंसर से बचाव। प्याज के छिलकों में एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा अधिक होती है और इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी होते हैं। इसके अलावा इसमें पाए जाने वाला एंजाइम कैंसर कोशिकाओं को बढ़ने से रोकता है।
तो दोस्तों, अगर आप भी प्याज के छिलकों को फेंक देते हैं तो आज से कभी मत फेंकिए और इसका यूज़ जिस तरह से हमने वीडियो में बताया है उस तरह से कीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.